सब्सक्राइब करें city news jharkhand व पाएँ झारखंड की तमाम खबरें।
प्रखंड से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। आपको बता दें कि चैनपुर में हुआ करोड़ों का हेराफेरी। जी हां, चैनपुर निवासी रोशन कमलापुरी जो एक पेशे से पोस्ट ऑफिस का एजेंट था, वो अपने एजेंटी कार्य के दौरान चैनपुर सहित जिले के अन्य क्षेत्रों से लगभग 200 लोगों का खाता खोला। मंथली खाता खोला तो डेली खाता खोला, हर तरह के वो खाते खोले और लोगों का पैसा जमा करने के नाम पर लेते रहे। कई लोग जब मैच्योरिटी पूरा होकर होने पर अपने पैसे की मांग किए और पोस्ट ऑफिस में जाकर देखा तो उनके खाते में बैलेंस नहीं थे। तब जाकर लोगों का गुस्सा उबाल पर हो गया और लोग रोशन कमलापुरी के घर पर जाकर हो हंगामा किए। तब रोशन कमलापुरी ने अपनी गलती स्वीकार की और कहा कि बहुत ही जल्द आप लोगों को पैसा लौटा दूंगा। पैसा जमा करने वालों में कई लोग जिनकी बेटियों की शादी करनी है तो कोई बच्चों को पढ़ाई के नाम पर पैसा जमा किया, तो कई ऐसे लोग हैं जिनकी शादियां, बेटियों की शादी बस होने वाली है। ऐसे में तमाम लोगों का यही कहना था कि उनका गुस्सा अभी भी जुबान पर है लेकिन निकल नहीं पा रहा है। रोशन कमलापुरी जहां अपनी बात को स्वीकार किया, गलती स्वीकार किया और पैसे देने की बातें कर रही है, वहीं तमाम लोग अपने मुंह पर जो जमा करता है वो मुंह पर अपने ताले लगाए हुए हैं। उन्हें उम्मीद है कि शायद उनका पैसा मिल जाएगा, लेकिन अब तो यह समय बताएगा कि पैसा मिलता है कि नहीं। लेकिन फिलहाल ऐसे कई लोग हैं जमा करता जिनके खाते में किसी के खाते से 7 लाख, किसी के खाते से 10 लाख, किसी के खाते से 20,000, किसी के खाते से 50,000 गायब है। सबसे बड़ी बात, रोशन कमलापुरी ने न सिर्फ खाते में पैसा जमा करने के नाम पर लिया पैसा, बल्कि उनके पासबुक में भी अपना ही सिग्नेचर, अपने से ही मोहर मारकर उन कई लोगों को पासबुक लौटा दिया, तो कई लोगों का पास-, पासबुक अपने पास रखा है। सो लोगों के अभी जुबान पर ताला लगे हैं क्योंकि उन्हें उम्मीद है कि शायद रोशन कमलापुरी पैसा लौटा देगा। आपको बता दें कि पोस्ट ऑफिस में कई एजेंट होते हैं जो घर घर जाकर पैसे, अ, इकट्ठा करते हैं और लोगों के खाते में जमा करते हैं। वैसे ही एक रोशन का भी नाम आ गया इसमें। इस पूरे अगर, अ, पूरे मामले पर गौर करेंगे तो लगभग 2 से 2.5 करोड़ का यह हेराफेरी है। सबसे बड़ी बात, रोशन कमलापुरी, अ, चैनपुर के प्रधान दिनेश प्रधान का अपना भतीजा है। यही वजह है कि इसके सबसे ज्यादा शिकार चैनपुर के लोग हुए। चैनपुर के लोगों ने आंख बंद कर रोशन पर भरोसा किया, लेकिन रोशन ने सभी को धोखा दी। अब मामला चूंकि बढ़ता देख रोशन ने जहां अपनी गलती स्वीकार की है, वहीं अगर दिनेश प्रधान की बात करें तो उनका भी कहना है कि बहुत जल्द पैसा सबका लौटा दिया जाएगा। लेकिन सवाल एक ही उठता है कि जिनके खाते में जितना पैसा है तो सिर्फ वही लौटेगा, लेकिन जिनके जितने सपने थे कि पैसा जमा करने पर, अ, जो है पोस्ट ऑफिस से उन्हें कमीशन मिलेगा, एजेंट, अ, परसेंटेज मिलेगा, या मतलब उसमें जो पैसे बढ़ कर मिलेगा, अब तो वो पैसा मिलना नहीं जा रहा है। लेकिन विश्वास पर तो ही ठोकर मारा, लेकिन उसके साथ साथ करोड़ों की हेराफेरी कर डाली है। अब रोशन कमलापुरी पर लोगों ने दो से तीन दिन और भरोसा किया है कि शायद दो तीन दिनों में पैसा लौट जाएगा। अगर यह पैसा नहीं लौटता है तो पलामू जिले की सबसे बड़ी घोटाला सामने निकल कर आएगी हेराफेरी, और इसका अंजाम आने वाला वक्त में बहुत बुरा होगा, क्योंकि लोगों का गुस्सा है लेकिन वो जुबान पर अभी ताला लगाए हुए हैं। शायद उन्हें उम्मीद है कि उनका पैसा मिल जाए। फिलहाल अब देखिए कि आगे होता है क्या, क्योंकि दो तीन दिनों में यह मामला रंगीन यानी कह सकते संगीन पकड़ने वाला है। कैमरामैन सोमू के साथ विकास सिन्हा, city news Daltonganj.